सलाम आलेकुम रहमतुल्लाई वबरकातू आज हम प्यास लीमू और ग्रीन टी की मदद से एक मज़ेदार सा टोनर भनाएंगे जो के हमारी स्किन के लिए बहुत ही जबरतस्त रिजल्ट शो करेगा जीतो हमें आज इस टिप के लिए तीन इंग्रीडियंट्स की जरूरत होगी जैसेясे कि अब थमनेल देखी चुके हैं ग्रीन टी और हमें लीमू और प्यास की जरूरत होगी ग्रीन टी हमारे यहां भन रही है तब तक हम प्यास की तरफ चलते हैं अब हम प्यास को काट लेंगे और इसको थोड़ा सा इस तरह से काटने के बाद कद्दू कश करेंगे और इसका जूस निकालेंगे यहां पर हमारे ग्रीन टी बिल्कुल तयार हो चुकी है जिसमें हम लोहों ने एक काप पानी डाला है और एक ग्रीन टी लीए जैसे हम ग्रीन टी साधी भनाते हैं बिलकुल वैसे ही हमने ये ग्रीन टी भना लिया अब हम इसको प्यास को ग्रेटर की मज़र से थोड़ा सा ग्रेट करेंगे हम लोगों ने सुना था प्यास जो है वो बालों के लिए तो बहुत मज़े का है और इसकी बहुत सी अच्छे फाइदे हैं लेकिन आज की ये टिप बालों के लिए नहीं बलके हमारी स्किन के लिए है और हमारी स्किन के लिए प्यास इतना फाइदे मन है कि आप मेरी इस टिप को जब यूज करेंगे तो इंशाला आपको बहुत जबरदस हिजाइज मिलेंगे तो हम लोगों ने इस तरह से प्यास को कर लेना है क्यूंकि प्यास जो है वो हमारी स्किन के लिए स्किन में हमारे महासे, कील, चाइया या फिर दानों के निशान उन सब के लिए बहुत ही जबरदस्ट इफेक्ट शो करता है, अब मैंने प्यास को ग्रेटर की मदर से इस तरह से ग्रेट कर लिया है अब मैं इसका juice निकाल के दिखाती हूँ ये अब हम लोग इस तरह से इसको चनी में डालके प्यास को इस तरह से प्रेस करेंगे तो इसका juice जो है वो नीचे हमारे पास आ जाएगा सारे प्यास को जितना भी हम लोगोंने ग्रेट किया है वो सबका सब्स इस तरह से प्रेस करने के बाद हम इसका juice निकाल लेंगे यहाँ पर मैंने प्यास का रस निकाल लिया है और ये white white थोड़ा सा आप लोगों को लग रहा होगा purple होने की बजाए क्योंकि ये white प्यास था और हम लोग इस जगा pink प्यास जब use करेंगे तो pink color ही हमें मिलेगा अब इसके color को थोड़ा सा light करने के लिए और इसकी properties को बढ़ाने के लिए हमारी skin मजीद अच्छी हो हम इसके अंदर लीमू का एक रस डालेंगे और लीमू का रस और ये प्यास का पानी लेके हम green tea में डालेंगे और हमारा जो toner है वो तियार हो जाएगा ये हम लीमू का रस इसके अंदर शामिल करेंगे अच्छे तरीके से squeeze करेंगे ताके कोई भी लीमू का रस रहना पाए ये हम लोहो का प्यास का पानी और लीमू का रस अच्छे तरीके से हमने इसको हिलागे mix कर लेना है उसके बाद हमारे green tea भी भी थंडी हो चुकी है अब हम green tea और इन दोनों को एक साथ इकठा करते हैं तो यह हमने green tea अपनी निकाल ली है जो के आधा cup है और हमने अपना limo का रस और प्यास का रस भी निकाल लिया है अब हम इन दोनों को मिक्स करेंगे प्यास में विटामिन A, C और D है और साथ में प्यास जो है वो एंटी ऑक्सिडेंट है तो हमारी स्किन जो हमारी एजिंग होती है उसको कंट्रोल करेगा और लीमू में भी हम जानते हैं जानते हैं विटामिन C है और सिटरिक एसीड है तो जब प्याद और लीमू का कंबिनेशन हो तो हमारे स्किन हो जाती है ग्लोईश और बहुत ही जबरतास्त है तो हम इन दोनों को मिक्स करके एक टोनर भना लेंगे और हम इसको एक बोतल में डाल लेंगे जी तो मैंने अपना लेता है और अप में इस बोतल में डाल लिया है कोईसी भी बोतल जो के ऐसे स्प्रेय वाली हो उसमें डाल लीजिए ताके आप लोहोंको आसानी हो जोए इसको अप्लाए करने गीए हम इसको अप्लाइ करेंगे जहां आपको जरूरत होगी जहां पर आपके चेहरे पर आँखों के गिर्ट जो भी जुरियां पढ़ जाती है रिंकल्स या फिर दानों के निशान की इलम हासे कुछ भी उन सब का तोड इस टोनर की मदद से तो यह हम लोगों ने लगा लिया इस अब हम वजू करें तो हम उस टाइम वजू करने के बाद दुबारा से अपने चेहरे पर अप्लाइ करते रहें तकरीबान एक हफता यह रूटीन हमने रखनी है उसके बाद जब हमें रिजल्ट नदर आना शुरू हो जाएंगे तो आप इसको बेशक छोड़ दीजिए या हमेशा इस्तमाल करते हैं लेमन हमेशा घर में रखते हैं तो बिल्कुल जीरो कॉस्ट यह टिप है और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए